गुद आफटरनून तो आज का जो सेशन है वो ओविसली इंपॉर्डेंट है विगॉस आज के सेशन में हम लोग डिसकस करेंगे बहुत टाइम हो गया दा और बार बार यही बात चल ले दी कि सर पुछ ऐसा डिसकस कर लेते हैं जिससे थोड़ा सा हम लोग ट्रैक पे आ क्या था और किस बारे में बात करना है तो आज हम लोग जो बात करेंगे वो इसी पर करेंगे कि हमारा एम क्या है हमारे पास कैसे हम बात करेंगे सर हम सक्सेस पाना चाहते हैं हम नोट्स जो भी है कौन-कौन से यूज़ करने चाहिए कितना प्रैक्टिस करना चाहिए अपन अपना जो सेशन है वो स्टार्ट कर देते हैं और बाकी लोग एक बार अगर चाहें तो और लोगों को इंफॉर्म कर दें because the session will be important to all of you ऐसा नहीं है कि नहीं मतलब चार लोग है तो चारी लोग के जरूरी जरूरी रहेगा सेशन सब के लिए जरूरी रहेगा कभी कभी हमें जरूरत होती है कि कोई हैं पुष करें कि सर क्या करना चाहिए तो आज वह गिए तोड़ा सा बताऊंगा कि क्या करना कैसे करना है थोड़ा सा बताऊंगा कि मैंने कैसे किया था सबसे ज़्यादा जरूरी यह है कि हाँ बच्चों को लगते हैं कि हाँ सर ने क्या किया हुआ तो चलो आज मैं यह भी बताऊंगा कि मैंने क्या किया था कैसे किया था मैंने, क्या वाकई में मतलब सबकी life इतनी असान होती है, जितना हम सोचते हैं, या ऐसा ही होता है कि नहीं हमारी life में दिक्कत है, बागी किसी life में दिक्कत नहीं होती है, तो चलो आज इस पर भी discuss करेंगे, छीक है, चलिए, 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 तो हम मैं नेम इस योगेस्त्यागी मेरे ख्याल से आप मुझे जानते हैं मैं नेम इस योगेस्त्यागी फेकल्टी उफ मेकानिकल इंजीनिंग आपको जहां पर भी फ्री कूर्स में अप्लाई करना जो भी है आप कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं चले पहले अपना इंट्रोडक्शन में फिनिश करता हूँ और उसके बाद हम लोग आते हैं अपने जो में सेशन है उस फे ठीक है अगर आपने अभी तक अनकाडमी का एप डाउनलोड नहीं किया है तो अनकाडमी का एप मैं फिर से सजेस कर रहा हूं अनकाडमी का एप डाउनलोड कर लीजे और इंस्टल कर लीजे इंस्टल करने के बाद आपको जो बेनिफर्ट्स मिलेंगे वो बिता यह मिलेंगे आपको special classes मिल जाएगी वहाँ पे light test मिल जाएगा, quidges मिल जाएगी anacademy का combat मिल जाएगा in case अगर आपसे code पूछ लेता है unlock का तो you can use this code this code is च्यागी 100 ठीक है यह जो code है, grease, kuswa, good afternoon good afternoon, good afternoon to all of you चलिए बाकी लोगों को तक तक inform कर दीजे आज हम लोग का discussion important रहने वाला है this is me, अगर आप मुझे follow करना चाहते हैं तो आप मुझे follow कर लीजेगा unacademy पे, in case अगर आपको लगता है कि sir आपको follow करना चाहिए वहाँ पे जो भी classes है, उनकी information मिलती रहेगी yes you can follow me so these are the two type of the courses जो हम बात करते हैं, एक हमारे पास है plus एक है iconic, जो unacademy paid courses प्रोवाइड कराता है unacademy plus की बात करें तो इसमें है live classes, crash course, weekly test, doubt solving हिंदी और इंग्लिस दौनों में रहते हैं plus आपके बाद में चलते है rank improvement batches iconic में बात करें तो पूरा का पूरा आपके पास यहां से plus रहता है साथ में आपको मिलता है personal coach जो आपको बताता है क्या करना है, कैसे करना है कौन सी strategy बना ली है जो आपका study planner है और यह वही रहते हैं जो gate के rankers रहते हैं study booster sessions और personalized test analysis इसके अलाब आपको मिल जाता है preparation के study material तो यह दो टाइप के paid courses on academy provide कराता है अगर courses की fees की बात करें so this is the fees 27225 अभी आपका just on academy ना offer निकाला है कि in case आप 12 months का लेते हैं तो आप 15 months का आपको मिलेगा 3 months का off मिलेगा this is the fees for 18 months and this is the fees for 39 6,000 तो better है कि अगर आप 18 का ले रहे तो 12 का ही ले लेजे fees आपकी कम पढ़ेगी और आपका थोड़ा सा पैसा बचेगा चलिए यह iconic की fees है 12 की और 24 months की तो आप iconic अगर लेना चाहें तो iconic पर आ सकते हैं चलो बात करते हैं यह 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 इसी के बारे में बात कर रहे था इन्यक्स आपको लग रहा है कि नहीं सर मैं preparation करना चाहता हूँ अगर gate के बात क्या करोंगो तो yes gate के बात बहुत सारा आपके पास टा donne रहेगा आप उसमें अगर चाहें तो इसमें अगर enroll करना चाहें तो आप इन्रूल कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आ सकते हैं चलो इस पर बाद में बात करते हैं यह सब इसके बारे में हम लोग discussion बाद में कर लेंगे यह सारी चीज़े अरक्याड़िमी का scholarship test संडे को होता है इस बार आपका जो test है वो 18 को है आप 18 को 11 a.m. scholarship test में appear हो सकते हैं और अगर आप top 3 में रहते हैं तो आपको 100% scholarship मिलेगी 100% scholarship मतलब in case आपका subscription आपको लगता है कि सब मुझे मैं पैसे नहीं पे कर सकता है तो yes आप इस से आ सकते हैं scholarship on the basis of scholarship यह आपके evolve batches और ascend batches दो start हुए आप चाहें तो इनमें appear हो सकते हैं या इनमें जिस से भी पढ़ना हो आप पढ़ सकते हैं by using this code इस code is त्यागी 100 ठीक है चलो अगर अभी तक follow नहीं किया है तो follow कर ले न अगर आपको नहीं लगता है follow करना तो कोई बात नहीं ऐसा जरूरत नहीं है कि नहीं सर हमें follow करना ही चाहिए चलो तो I hope कि ये चीज़ें जो हैं वो आपको visible होंगी थोड़ा सा शायद मतलब color वैसा लग सकता है या अगर आपको lighting ज़्यादा लग रही हो तो मुझे बता देना बट अपना session जो है वो start करते है और आज का जो session है वो basically इसी बात पर है कि थोड़ा सा आप बताना है कि sir मुझे ये दिक्कत आ रही है थोड़ा सा मैं बताऊंगा कि ये दिक्कत मुझे भी आई थी थोड़ा सा आप बताना है कि सर मुझे ये बाली बुक पढ़नी है, ये बाली बुक कैसी रहेगी, मैं बताऊंगा कि नहीं, ये बाली बुक नहीं, ऐसे भी पढ़ सकते हो, ये बाला काम है, चीक है, तो each and everything, सब कुछ हम लोग यहां पर discuss करने वाले, जहां पर आपको लग रहा है, कि नहीं सर मैं बात करूँगा, या मैं यह से कर पाऊँगा, नहीं कर पाऊँगा, कहीं भी अगर आपको कुछ भी लगता है, तो one by one हम लोग सारी की सारे discussion करेंगे, ठीक है, सो चलिए सबसे पहले बिटा, हम लोग यहां से बात करते हैं, expected marks from each subjects, अगर हम लोग subjects की बात करें, तो सर कौन-कौन से subject हैं, कितने-कितने marks की आते हैं, क्या पढ़ना है, board का color change करते हैं, board का नहीं बिटा, यह PPT का color है, board का color नहीं, यह PPT का color है, तो पहले मैं एक काम कर लेता हूँ, किसको करके देखता हूँ, अभी आपको proper visible होगा, ठीक है, थोड़ा सा मैख, जरूर कम visible होँगा, लेकिन यह आपको proper visible हो जाएगा, in case अगर मैं just बात करूँगा, मुझे पहले एक बार बता देना, color बगेरा सब कुछ ओके है, क्या सब कुछ दिख रहा है आप लोगों को, और अगर दिख रहा होगा, तो obviously फिर better रहेगा, yes, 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 मुझे एक बार पहले मैं confirm कर लेता हूँ, उसके बाद अपना जो session है, वो start करते हैं, चीक है, पहले मैं confirm कर लेता हूँ, उसके बाद आप मुझे बताना, अभी clear है, अभी clear है, चलो ठीक है, अभी clear है तो ठीक है, अभी अपना session जो है, वो start करते हैं, तोड़ा सा मैं color जो है ना, वो dark ले लेता हूँ, तोड़ा सा color जो है ना, अभी ठीक है, तो one by one everything हम लोग यहां से discuss करना है, चलो, अभी ठीक है सुनो मेरी बात, सुनो मेरी बात हम लोग यहां से बेटा जब भी बात करते हैं तो सर्व क्या करना है क्या करना है, बहुत सारे लोगों को यही confusion है कि सर नौकरी तो है नहीं मार्केट है पहला जो सबसे बड़ा इस्यू है कि सर मार्केट में नौकरी नहीं है मैं तयारी किसके लिए करूँ पहला सबसे बड़ा इस्यू यही है कि सर मार्केट में नौकरी नहीं है मैं किसके लिए तयारी करूँ क्यों तैयारी करूं मुझे मतलब समझ नहीं आ रहा है कि मुझे मेरी जॉब लगेगी कि नहीं लगेगी पहले तो मैं सब को एक ही सजेशन देना चाहूंगा बेटा सब लोग घर पे रहिए अभी इस टाइम पे बहुत जादा इधर उदर भागने के जरुत नहीं इसके बारे में भी डिसक्सन करेंगे आज इसके बारे में भी डिसक्सन करेंगे करेंगे कि हां मतलब यह जो आपने कोशन बोल दिया कि सर आप यहां से मतली करें इसके बारे में भी डिसक्सन करेंगे मेरी बास सुनो यहां से हाँ चलो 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 इधर देखो इधर देखो इधर देखो पहले बात करते पहले बात करते आपको आज सारे आं से मैं subject पढ़ा रहा था तो कल मुझे एक बच्चे ने question कर दिया था कि सर मतलब किसके लिए तैयारी करे मेरा मतलब मैं करी क्या सकता हूं मैं कर क्या सकता हूं मैं पढ़ भी लूगा तो मेरा कुछ होद थोड़ा ना पाएगा तो अक्सर मेरा उन बच्चों से एक ही सवाल है आप जितने भी बच्चे होई यहां पर मैं मानता हूं कि सब लोग जान लगा के महनत कर रहे हो सब लोग जान लगा के महनत कर रहे हो लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि नहीं जिस बच्चे का selection हो आपने जिनसे बात की लेट सबोस आपकी कॉलेज का टीचर था आपने उनसे बात की कॉलेज की टीचर ने बोला कि नहीं नहीं तुम बिलकुल दिमोटिवेट हो गए तुम किसी बच्चे से मिले जाके जिसने पास साल दयारी की थी उसने भी बोलग नहीं कुछ नहीं करना है कुछ होता थोड़ा ना मेरा नहीं तो तुमारा कैसे हो सकता है मैं ऐसा नहीं बहुत कम होता है तो सबसे पहले तो ऐसे लोगों से मिलो जो वाकई में आपको सही चीज सही जगे पे बता पाए एक छोटी सी स्टोरी आपको पहले मैं बताता हूं एक छोटी सी स्टोरी बताता हूं एक बार महात्मा बुद्ध महात्मा बुद्ध होते हैं तो उनका सेश्य होते हैं आनंद महात्मा बुद्ध की जब काफी एज हो जाती है तो उनका उपदेश देना जो उपदेश देते थे वो उपदेश उन्होंने देना कभी नहीं छोड सुनते हैं तो वो बहुंवान बुथ एक बार ऑग जा रहे था कि कहीं जा रहे हैं कि जा रहे थे जा रहे था bree注 No इस इधर कि अदरेघार ड़े मानबुद एक बार एक बार गाउं extensions जा रहे थे अच्छा जाते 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 आठें इस गावों पर हम लोग कल चलेंगे, आज ही क्यों जाना है, तो उन्होंने बोला कि ये काम करो, बहुत छोटा सा रास्ता है, इसको कवर कर लेते हैं, फिर हम उसी गावों पर जाएंगे, और मुहीं पर रुकेंगे, आपने सुना होगा, कहीं ने कहीं, चलो फिर मैं फिर से तो उन्होंने बोला कि चलो वहीं गावों पर रुकेंगे, चलते चलते हैं, चलते चलते हैं, तो जब काफी देर हो गया, मतलब एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, चलते चलते चलते, तो उन्होंने बोला कि प्रभो धूब बहुत है, इस किसान से पूछ लेते हैं कि क कितना दूर बचा है तो उन्हों ने उससे पूछा कि यह बताइए यह जो गाउं है कितनी दूर उसने बस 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 पहुंच गए थोड़ी सी दूर है तुम चले जो बस अभी पहुंचने वाले अच्छा जब उसकिसान ने यह बात बोली तो महादमाबुद ने उसके दर चल गए तब मलब उनसे फिर से नहीं रहा गया कि प्रभु बहुत ठक गये मुझसे बिल्कुल नहीं चला जा रहा तो कैसे चले आप यह बताव नहीं बुला चलो थोड़ी सी दूर और बचा है जब थोड़ी सी दूर और गये कि बुड़ी अम्मा मिली वह लकड़ी लेके कि प्रभु ये तो रखा आपका समान ये मैं यहाँ पर बैठा हूँ और आप भी यहीं पर आराम कीजिए अब मुझसे नहीं चला जाएगा लगबग हम लोग 6-7 किलोमेटर निकल आएं और जिससे भी पूछते हैं वो एक ही बात बोलता है कि बस 2 किलोमेटर और चले हुआ मैं जरना इंड उनोंने बोला कि देखा अनंत मैं तृमान बताओं कि इस गाओं में अगर पहले तो यह बताओं कि मैं वहाँ पर राखा वहां पे महां पूछा कि आप भगवाण मिसक्रा देते हैं नोगर जरले जो मतलूरा ओए तो मैंने भी सिपान मुझे यही की था तो हमारी जिंदिगी का जो मकसिद होंता है आप ध्यान करना अशा कुला कि हम लाइफ में जब भी होते हैं तो लाइफ में जो भी बंदा होता है उसका एक मकसद होता है कि दूसरों को उनके लक्स की तरफ मोटिवेट करना है अचा हम लोग क्या करते हैं जैसे मैं हूं मैं टीचिंग करता हूं तो मैं मेरा काम क्या है मेरा काम है आपको बताना कि आपको अपने लक्स की तरफ पहुंचना है कैसे पहुंचना है, कब पहुंचना है, क्या काम करना पड़ेगा, यह मेरा काम है, आप 10th में जब पढ़ते थे, तो 10th में आपको याद होगा, कि 10th में आपको मम्मी पापा आपको बताए करते, 10th पास कलो 12th तो बहुत असान है, जब 12th में पहुंचने हैं, पड़ावाया, कि एक बार PSU हो जाए, फिर जिन्दगी सेट है, जब आप PSU में जाओगे, तब आपका फिर से नया गोल बनेगा, कि इस बार ये कर लेते हैं, फिर जिन्दगी सेट है, मेरी बास समझो, मेरी बास समझो, जिन्दगी में हमेशा, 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 एक ही मकसद बहुत ज़रूरी है वही भगवान बुद्ध अपना काम करते थे लोग अपना काम करते हो और तुमको वही करना है तुमको अपने आपको पहले बिलीब देना पड़ेगा हां मैं कर लूँ बस थोड़ा इसा तो और बचा है बस थोड़ा इसा तो पुछ करना है यार अपने आपको वही पुछ पुछ बाद ही तो आप आगे कर पाओगा एसा होता है कि हम प्यूंटेयो रहा वोर एक अब हम करो करो और अगर आपकी रेंग्सindetफ पास्फों के अंदर आती है पास्फों जादा नहीं बोला हूँ ना, वो magic number भी नहीं बोला हूँ, magic number अंडर 100 के अंदर मतला 2 digit वाला, 99, 98, 97, 14, 15, 16, मैं magic number भी नहीं बोला हूँ, अगर under 100 ये magic number क्रोस कर गए ना बेटा, तो मैं guarantee देता हूँ कि आपका कहीं न कहीं कुछ न कुछ होगा जरूर, guarantee देता हूँ, और न नहीं हो तो मेरे पास आजाना, फिर भी नहीं हो, फिर भी अगर आज को ऐसा लगे कि नहीं, सर आप बताए, आपने बोला था, आप मेरे पास आजाना, तो just अपने आपको demotivate करना पहले तो बंद करिए, पहले आप अपना प्लान करिए, अब हम लोग यहां से बात कर रह होगा, जो आप ना कर पाए, शायद कोई ऐसा question होगा, बट फिर भी बेटा हम यहां से अगर बात करें, तो engineering mathematics में 13 question है, आप 13 marks का जो है, इसमें आप 10 marks तो easily achieve कर सकते हो, 10 marks या 9 marks या 11 marks आप easily achieve कर सकते हो, अगर मैं ऐसा मानूं कि आप probability का शायद एक question आपसे wrong हो जाए, शाय 9 marks के अपकी English आती, तो इस 9 marks में, aptitude में ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा, ऐसा अभी कोई बच्चा नहीं है, जो यह ना कर बाए, सब कर लेंगे, सब कर लेंगे, लेकिन नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, क्योंकि, yes, अभी हम बताते हैं, YouTube से कहां से start करना, अभी मैं आपको अराम से, अगर आप plus की बात करते हैं, तो obviously, कोई भी subject आप उठालो, कोई भी ऐसा subject नहीं है, अगर आप थर्मो की बात करें, तो थर्मो थोड़ा सा critical चला जाता है, आपका सुरू में आसान बहुत लगत लगता है, जो question आता है, तो हमारा mistake होती है, thermal application बहुत असान है, heat transfer, so, सारे के सारे जितने भी subjects हैं, ऐसा कोई subject नहीं है, जिसमें आप ये बोलो, कि sir में इसमें ये चीज़ ऐसीफ नहीं कर सकता, ये आपके पास, हाँ, एक ऐसा subject है English, जिसमें अगर मैं बात करूँ कि अगर आप थोड़ा सा पढ़ोगे, थोड़ा सा पढ़ोगे, तो चार न अपनी में नवीन गुपता ऐसा बोल रहे हैं, हाँ, बहुत सारे private companies ऐसे हैं, जो gate score card के basis पे आपका direct interview लेते हैं, मतलब उनको ये चीज समझ में आ जाता है कि technically you are strong, because अगर बहुत सारे college हैं, तो हम लोग नहीं बता सकते कि कौन सा college अच्छा है, कौन सा college खराब है, तो हमें कुछ न कुछ तो करना पड़ेगा, आपका एक screening करना पड़ता है, तो उस screening के लिए gate already है आपके पास, तो उसके base पे आप जा सकते हैं, बिलकुल, चीक हैं, तो आपके पास जो भी marks है, in case अगर आपने यहां से सोच लिया है, तो सबसे पहले तो अपना target बेटा, जितने भ आपको दिखा दू, पहले तो मैं आपको दिखा दू, अगर आप देख पा रहे हो, तो आप यहां से देखोगे, कि यहां पे 2021 का, जो cutoff है, वो यहां पे उड़ गया है, मेरी खाल से आप देख पाएंगे, तो 33 marks आपका cutoff था, 2021 का जो cutoff है, वो पेटा आपके पास 33 marks cutoff थ अभी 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 recent गया है, तो यह आपने देखा होगा, सारे cutoff लिख रखें, 2021 नहीं मैंने सारे cutoff लिख रखें, आप यहां से देखोगे, 34 marks, 34.1034, यह एक minimum score है, जिसमें हम आपने आपको यह कह सकते हैं, कि हम MTEC के like है, अभी आपको एक और चीज बिलकुर shocking दिखाता इस बार का, gate का, average score जो था, अगर सारे बच्चों को मिला दे, सारे बच्चों को मिला दे, सब का average कर दे, mechanical का, तो 16 number था पिटा, 16 number average था, इतना सब कुछ करने के बाद भी, सारे बच्चों का जो average, अगर हम यहां से marks और average, student का average लेने, total तो total जो average था, वो पिटा, 16 number था, औ यह next one month तक, load हो जादा है, yes, कोई बात नहीं, load सब के पास रहता है, ठीक है, यह आपका OBC वाले एक बच्चों का है, यह SCST वाले बच्चों का है, तो यह अभी तक का current scenario है, कि इसका मतलब यह है, on an average अगर मैं बात करो, तो सर्व 34 to 35 marks मुझे लाना पड़ेगा, तब मैं qualify ह पाऊंगा, बस qualify हो पाऊंगा, इसके अलाबा कुछ नहीं कर पाऊंगा, yes, मैं qualify हो जाऊंगा, qualify in the sense कि अगर हम किसी भी college में जाएंगे, तो at least इस like हो जाएंगे, कि मुझे 12,400 की stipend मिलेगी, बस इस like हो जाएंगे, इसके अलाबा मैं अभी कुछ नहीं बोला हूं, बस इतना ही अभी ध्यान देना है, थोड़ा सा आगे बात कर लेते हैं, टॉपर्स की मार्स, टॉपर्स की मार्स में बात करते हैं, यह जो 2021 का टॉपर का मार्स है, वो 93.22, मेरे ख्याल से आप टॉपर को बहुत बार, आप तो सारा का सारा ओनलाइन है, तो आपने बहुत इंट पढ़ने वाले हो, सुनो मेरी बार, अगर आप वाकई में पढ़ने वाले हो, तो आप सुनना, आपने बोला कि सर यहां पे जो लड़का आया था, आपके दिमाग में बार क्यूरिसिटी आती है ना, कि सर में यहां पे गेट 2021 जो हुआ था, उसका टॉपर कौन था, आती है ना, क्यूरिसिटी, आप नहीं, आप नहीं बेटा, जितने टीचर्स है ना, वो भी चाहते हैं कि यह बच्चा मेरे साथ आए, मैं इसका इंटर्व्यू लूँगा, और जिन्होंने पढ़ाया, उनको कितनी कुशी मिलती है, सब को, सब को, सब को, जितने भी टीचर्स, सब नहीं कर रहे है, 2020 का बच्चा कौन है, 2018, 2017, यहां से मैंने क्यूं नहीं लिखे, मैंने इसी दिने लिखे कि आपके दिमाग में एक बार आएगा, कि सर ये लोग कौन थे, ये लोग कौन थे, मैं यहीं चाहता हूं, कि अगर आप वाकई में कुछ क्रियेट करना चाहते हैं नहीं तो कुछ ऐसा क्रियेट किऊ नहीं करते हैं, कि इंडिया में लोग के बल तुम्हारी बात करें, इंडिया में लोग तुम्हें पूछें कि वो जो बच्चा था, उसकी rank 200 आई है, उसकी rank 50 आई है, उसकी rank 14 आई है, उसकी rank 15 आई है, और अगर आप वाकई में rank ला दो न तो इंडिया में लोग के बल तुम्हारी बात करेंगे और ऐसा कर सकते हो तुम ऐसा नहीं कि यह कोई Special बच्चे थे ऐसा नहीं बटा special बच्चे थे बस इन्हों ने वह प्त जो किया और ऐसे नहीं कर पैए अपने आप नहीं हो गया लोग आपके साथ फोटो खिचाने की कोशिश करें कि नहीं मैं इसके साथ फोटो है विद दे टॉपर ओफ गेट, है ना दिस दोज़र बाइस, दोज़र तेईस, दोज़र यहां से हमने जस्ट बात करना चाहरे है 2021, जिसका, यह यह सी टॉपर, आपको लग रहने कि अगर मुझे वो वाली फीलिंग चाहिए ना तो उस फीलिंग के लिए आपको उतना महनत करना पड़ेगा, और वो महनत कहां से एक स्टडी, एक सिस्टमाटिक स्टडी, हमें रतन डाटा सिंपल बोलते हैं हम रतन डाटा एक सिंपल बात बोलते हैं कि आपका ड्रीम से ज़ादा बड़ा विलीव होता है अगर आप कोई ड्रीम देखते हैं उससे ज़ादा ज़रूरी है कि आप बिलीव करें पहले अपने उपर बहुल सारे बच्चों को मैंने देखा है वो वाला connection क्रियेट करना पड़ेगा और वो connection कोई नहीं क्रियेट करता है maximum बच्चे क्या होते हैं maximum बच्चे अपने अंदर जस्य मान के चलते हैं मैं पढ़ रहा हूँ अपने आपको तसलिक दूसरों को बोलते थे यार मैं पता ना यहां से यह अभी organizing है इस बार आपका IIT खड़कपुर ले रहा है ध्यान दीजिएगा इस बार आपको IIT खड़कपुर से पेपर मिलेगा तो आपको IIT खड़कपुर पे फोकस करना रहेगा आप उसके previous year के papers देख लिए कहां से क्या पूछा जाता है क्या है यह organizing IIT है जो अभी तक यहां से 2021 में आपका IIT बंबे ने लिया है चलो अभी यहां से बात आता है कि सर हमें क्या strategy बनानी चाहिए कैसे हमें बात करनी चाहिए यह सब तो सब चलता रहता है सर चलता रहता है यह सब कहानी चलती रहती अब मुझे पहले पहले मैं बताता हूं पहले मैं बताता हूं हलाकि मलब अब मेरे मलब अगर कभी घर आना अब घर तो कभी आओगे ने लेकिन फिर भी तुम्हें मैं बताता हूं आज मैं बताता हूं कि मलब ऐसा नहीं होता है तो I was born in Delhi मैं दिल्ली में born हुआ था दिल्ली में born होने के बाद अपने गाउं चला गया था Itava मेरा गाउं है अगर मैं अब किसी को किसी ने सुना हो UP में Itava का मैं रहने बाद हूँ और वहाँ पे मेरा एक गाउं है Itava तो कहें डिस्टिक है गाउं है और उस गाउं से अगर मैं road की बात करूँ जो मेरा personal जो गाउं है जहां पे महलाव मेरे father महलाव मेरे दादा जी सब लोग तो जो गाउं है वो road से 20 किलो मीटर दूर है मतलब उस गाउं से अगर कोई पैदल आना चाहेगा अगर उसको गाडिया पकड़ना चाहेगा आप तो खेर सब चलने लगा हुमारे टाइम पे जब आप वहां से रोड पे आना चाहते तो आपको 20 किलो मीटर चलना पड़ता था लोगों के पास किसी के पास साइकल गोल करती थी कोई पैदल आता था 20 किलो मीटर की डिस्टेंस 20 किलो मीटर तो वहां पे कोई स्कूल नहीं था कुछ भी नहीं था एक प्राइमरी स्कूल था उस प्राइमरी स्कूल में मैं पड़ने जाया करता था और हलाकि मैं वहां पे सेकेंड क्लास तक पड़ा था और सेकेंड क्लास में वहां भी मैं टॉपर ही थी सेकेंड क्लास मे मैं वहाँ पर टॉपर था, क्योंकि जो गाउं के बच्चे थे, उन्ही उन्दों मैं काना राजा वाल原 Nil conse, तो महाँ पर मैं तो अगर मैं अपने फादर के बारें बात करो हमाँ Państu है, मेरे फादर जो थे वो रेलवे में थे, बीच में जोब अगार Susa तर जोफं diy लो रेलव प्राइमरी में पढ़ा जहां पे 5 टक मुझे ये तक नहीं पथा था कि ए वी सीडी क्या होती है यह बिल्कुल हकीकत बता रहा हूं यह मैं अपना खुद फिप्त क्लास में पहली बार सीखा था कि ABCD क्या होती है पहली बार मैंने सीखा था घर में इतना ऐसा कुछ था नहीं पापा करा जो जो लोग बोलते हैं ना कि सब मैं बहुत गरीब हूं मैं तयारी नहीं कर सकता है मैं आपको बताता हूं आप लोग अगर आपको लगता है कि नहीं आप बहुत ज़्यादा मेरे पादर की जो लुटि नहीं पादर के आपको पादर की नहीं आप बच्चे को किसी ऐसे स्कूल में डालना जहां पढ़ाई होती हो तो पापा ने प्राइवेट इसकूल में डाला अज़िवाँ के बच्चे वह तेज थे अच्छे तो मैं कहीं न कहीं से उसे पीछे रह गया लेकिन फिर में रात रात मदलब कुछ भी आता नहीं था मुझे हिंदी मदलब आती थी और इंगले साथ ही नहीं थी तो उन लोगों ने पहले बोला उन लोगों ने वहां पर बोला था पहली वाँ जब अड्मीशन करने के तो आपको बच्चा बहुत छोटा है एक काम कर लेतें इसका फूर्थ में अड्मीशन ले लेतें विकास सिक्स वाले बच्चों के साथ ही नहीं कर पाएगा तो फादर को बहुत था उन्होंने बोला था कि मुझे आज भी याद है मेरे पापा मेरे बहुत बँदेंस रही बहुत कॉंफिदेंट रही है तुननना बोला कि क्योंकि मैं इतना तो पढ़ ही लेता था अच्छा फिर वहां पर पढ़ना शुरू कि आ पढ़ते गए पढ़ते गए तो 678 तीनों में टॉपर रहा नाइन्थ क्लास में जब मैं पहुंचा तो फिर से वही बाला हल की मलब कॉलेजिस वैसी थी स्कूल्स वैसी थी तो 10th क्ला है जैसे तैसे फर्स डिवीजन आई थी बहुत ज़्यादा माक्स नहीं आए थी आप ऐसा मैं सोचना कि नहीं सबने कुछ बहुत मलब बहुत स्पेशल थे मैं बहुत नॉर्मल बच्चा था बहुत नॉर्मल और हाँ आप मैं बताओं आपको 12 में कहानी क्यों 60 परसेंट आ प्रेक्टिकल था कि उतना जदा मैं पढ़ नहीं पाता था बिकॉस को मुझे कभी बोलने बाला था नवे फादर ने आश तक कभी मुझे नोप ही बूला कि तुम्हें पड़ना है क्या करना किसी नहीं नि नहीं दिड़ा कि मुझे करना है और कर के दिखा हमेशा था आचाए जब मैं हुआ तो सब लोग कोचिंग कर रहे थे टाल मुझे शॉक्त कर रहे तो फादर से बोल दिया कि नहीं, पाप मैं बड़ा परिशान तो मैं गुस्चे में घर से अपना बैख उठाया और जया रहाथ है, जब मैं जया रहा था, तो मेरे पापा गेट पे थे, जहान पर गेट बंद यहाद किया जा था, तो पापा ने बोला कि रूख जआ, एक मिनट रूख जब, यह टेम निकल जान दो, उसके बात तुम चले जागा, तो उनसे हाथ पर जोड़े, मुझे तो सारी चीज याद है, मैं सामने से था, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ था, कि जो लोग अपने आपको ये सोचने ना, कि मैं कर नहीं सकता, जिन लोगों को भी लगता है, कि मैं कर नहीं सकता, मैं उनको बता रहा हूँ, ठीके, वहा कई लोग रहते थे तो क्या से निए चले गए और फिर मैंने पढ़ा पढ़ा पढ़ने बाद फिर जैसे से सलेक्शन होने के बाद फिर मुझे ऐसा लगा कि मतलब जब अड़िशन हुआ तो घरना बड़े सब तो बैंक से लोन करवा दो कोई तो मदद कर दो अच्छा उस तरह पर लोन भी इतना आसान से होता नहीं था फिर मैं गया लोन बैंक में बैंक में अगर आपको लग रहा है कि आप बहुत महनत करते हो मैं बैंक में तीन दिन तक सुबह 10 बजे लाइन में लगता था रात में 11 बजे लाइन से हड़ता था और वो बैंक हमारे इटावा में भर्धना में SBI बैंक है आज भी देख लो जा कि उसमें बीड़त नहीं होती है सुबह 10 बजे लगता था रात में 11 बजे लाइन से हड़ता था वहीं बैठता था वहीं सब कुछ करता था तीसरे दिन जब 10 बजा था तो बैंक मेरेजर को लगा कि नहीं ये लेके जाएगा तो उसने लोन किया था जबर जस्ती कर दिया था तीसरे दिन उसने लोन कर दिया प्लेस्मेंट हुआ था वहां पर नौकरी लगी थी 12,000 रुपए की 12,000 रुपए की फिर मैंने मुझे लगा कि मेरे पापा हमेशा मलब पूरी जिंदगी इसी बज़े से परेशान रहे अगर मैं 12,000 रुपए की नौकरी करूं गा तो शायद मेरी जो next generation आएगी उसका भी वह हालत होगा उसका भी वह हालत होगा हाँ बैंक चार बजे तक बंद हो जाता है यह सब लोग बिल्कुल सही बात बोले कभी बैंक में दुबारा जाना चार बजे के बात बैंक बाहर से बंद हो जाता है अंदर उसमें काम चलता 6-7 बजे तक आप चले जाना कभी देखला जा जब आपकी मदद का टाइम होता ना आपको अपनीकुद मदद करनी होती आपको खुद लेकिन कहीं पे भी मुझे ऐसा निलागा कि मैं कर कब भी नहीं लगा फिर करते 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 जब final year के बाद final year था फाइनल यर में था था तब दिल्ली में फिर संसक्राल कौचिंग करना है नहीं यान कर दिन को çो चींग की बात आइ से उस辉ansen यहां जाके कहीं दीर से मलब फिर अम विए टेक के लिए गया, तुरंटो selection नहीं होता, किसी का नहीं होता, तुरंट selection फिर MDCH के लिए चला गया, फिर उसे MDCH के बाद, shipping corporation of India limited मुआ, तो बड़ी लंबी कहानी, और एक चीज बता हूं, मैं जिस इस बंदे से मिलता था, मैं जब भी मिलता था, जैसे फिप्ट क्लास में, थर्ड क्लास में एक बंदे से मिला था, वो मुझसे आगे था, तो पहले मैं ये ट्राइ करता था, कि मैं इसको पीछे करूँ, हमेशा, फिर मैं दूसरे बंदे से मिलता था, हमेशा ट्राइ करता था इसको पीछे करूँ तो life में अगर किसी को ऐसा लगता है मैंने वो दिन भी देखे हैं कि जब मेरे पास चपल नहीं रहा करती थी तब भी दिन देखे हैं जब मैं ऐसी चला करता था और पैर जल जाते थी और भाग के जाया करता था नल पैर पैर पानी चला लो तो पैर जो जल रहे हैं वो बच जाया हैं मैंने वो दिन भी देखे हैं लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई से अपनी life में कभी भी compromise नहीं किया कभी compromise नहीं किया अगर आप यहां से हाँ येस येस हाँ नहीं ऐ फोर्ष में टेक्निकल गुरूप में तो वहां पे जब मैं गया था तहो ये 12 ही कहानी है अम्भालामें वो चलो तुमने बता दिया मेरी त्बिएत खरापती उप्विसली सबिएत खरापती कल हाँ सोरब कुमार रंजन राउत है ना इसमें एयर फोर्स में एक्स इसमें एक्स ग्रूप और वाई ग्रूप दो होते हैं एक्स ग्रूप में टेक्निकल वाले में हुआ था या नॉन टेक्निकल वाले में हुआ था तो वहां से मैं चलाया था एक दिन तो करना अब दिन अगर अगर आप महनत करने चाहते हैं हाँ मेरा एक सपना था कि मैं आपने घर वालों को मैं आपने घर वालों को वो जो खुशी होती है वो फेस पे जो happiness होती है वो happiness दोगा तो वो happiness घरवालों को देनी ज़रूरी है अगर आप दे सकते हैं तो ठीक है और उस happiness के लिए आपको जो करना पड़े न वो कर जाओ अब इसके बाद अगर किसी को लग रहा है कि sir best preparation strategy बता दीजे तो वो best preparation strategy आप खुद हो बच्चे वो आप खुद हो आपको खुद करना पड़ेगा अगर आप खुद नहीं कर सकते ना तो मैं 10 strategy लेकर आऊँगा 10 के 10 strategy में आप कुछ नहीं कर पाऊगे मैं guarantee देता हूँ आप नहीं कर पाऊगे हम अकसर ऐसा होता है अकसर हमारे साथ ऐसा होता है कि जब हम 10 दिन पढ़ते हैं तो 10 दिन के बाद हमारी जो life ऐसा ऐसा लगने बहुत ज़्यादा पढ़ लिया है आप नहीं पढ़ना चाहिए लेकिन आपको रुकना तब तक नहीं है ना चीक है बाकी लोग बाकी लोग जितने भी लोग हैं तो मुझे सबसे पहले तो मुझे तो सबसे पहले जितने भी लोग हैं अगर आपके अंदर वाकई में जिद है वाकई में जिद है कि सर मैं करके दिखाऊँगा और मैं रैंक लाओंगा अगर मैं rank लाओंगा तो पहले तो मुझे वो चाहिए कि हा सर I will do it I can do it I will do it, I can do it तो सबसे पहले तो मुझे आपके अंदर से चाहिए आपके अंदर से वो आग चाहिए आपके अंदर से वो आग चाहिए तो पहले तो मुझे जितने भी लोग हैं, पहले तो मुझे ये बताएं, कि yes they can do it, पहले मुझे रेटेन में चाहते, और ये पागलपन है, हाँ सर, मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ और मैं करूँगा, मैं कर सकता हूँ, मैं करूँगा,łych के? मुझे चाहिए, yes, कितने लोग है मेरे साथ जो करना चाहते हैं, कितने लोग हैं जो करना चाहते हैं, मैं कुछ नहीं हूँ, मैं बस मीडियम हूँ, मैं आपको बता सकता हूँ कि आपको ये करना है, लेकिन करना तो बेटा, आपको है, करना आपको है, ठीक है? करना आपको है तो जितने भी लोग है, वनाब ऐसा कुछ भी नहीं, कि कुछ भी impossible लेकिन पहले आप पास्सों के अंदर rank तो लाओ यार तुम लोग तो simple बोल देते हो, सर नौकरी नहीं है market में, अरे नौकरी नहीं है तुम कितने मरपास्सों के अंदर रेक लाओ, तुमारी नौकरी नहीं मिली यह तो गलत है न, यह तो गलत है न, आपको करना पड़ेगा बिटा, आपको करना पड़ेगा तो जस यहां से बस बात करें कि सर हमें क्या strategy लानी चाहिए तो इसके लिए आपको पहले planning, अपने लिए सोच लो, अपने लिए एक planning सोच लो कि सर, मेरा जो target है वो target क्या है सर, target मेरा है gate 2022 ESC 2022 ESC या मैं यहां से बात करना चाहरा हूँ gate की, यह मेरा target ठीक है, आप अपनी rank सोच लो सर, मैं इस rank में बात करना चाहता हूँ मैं अपनी rank पे बात करना चाहरा हूँ मेरी कितनी rank मुझे चाहिए है ना, और बहुत से लोग बोलेंगे बहुत से लोग हसेंगे इस बात पे कि सर, क्या कर रहे हो अब पागल बना रहा हाँ छी के मैं बना रहूं पागल लेकिन मुझे वो पागलपन चाहिए आपके अंदर भी कि यस मैं करना चाहता हूं अगर हम यहां से रैंक ही बात करें तो सर हमें रैंक चाहिए अपनी रैंक सोच लो जो आपको लग रहा है कि इतनी रैंक मुझे काम क लाने जो भी हो जाहे जो भी हो जाए ठीक है इसके बाद की कहानी है जब मेरा Sipping Corporation of India ले मिटेड में हुआ था तो वहाँ पर भी ऐसा नहीं कि है ना और मैंने पढ़ाई की बज़े से मेरे घर में मेरे छोटे भाई की शादी पहले होई थी मेरी बाद मोई थी है ना क्योंकि मालब ऐसा हुआ था मैंने बोल दिया था मुझे तो कुछ मैं जब तक कुछ कर नहीं लूँगा तब तक कुछ करूंगा जब वहां पर हुआ तो फिर मुझे यही चीज़ लगी फिर मुझे यही चीज़ लगी बहुत से लोग ऐसा बोलते हैं कि क्या मतलब आप मालब आपने क्या बेभुकूफी की यस की मैंने बेभुकूफी I was in मतलब मुंबई और मुंबई में Shipping Corporation of India Limited वहां से leave करके directly मैं पुने गया था और बस म वहां पर एक institute था इंस्टूट था हलाकि मनी मिलता था उसमें कोई दो रहा है नहीं इस ने मनी ओफर किया था और मैं पढ़ाना शुरू किया अच्छा लगता कि और सारी बच्चे बहुत सारी और कोई ऐसा single बच्चा हो कोई single बच्चा अगर ऐसा हो यहां पर जिसने जो म कर पांगा उतनी जरूर करता हूं हमेशा करता हूं है ना तो मैं फिर मलब वहां पर पढ़ाना शुरू किया मेरे खाल से वहां पर बहुत ज्यादा एक साल में वहां पर रहा था उस institute में फिर मैंने अपना खुद का institute स्टार्ट किया था और वह institute में चलाया बहुत सारे को पता है उसके बाद मैं दूसरे institute में था और वहां पर मतलब ऐसा नहीं कि कोई कोई बुरा होता है कोई अच्छा होता है हमारी नहीं बनी और आप तो मैं वहां से लिव किया और अभी मैं आपके सामने तो लाइफ में परेशानिया परेशानिया हमेशा आती रहती आती र लोग है ना 50-60% लोग mental की वज़े से नहीं पड़ जा रहे है उनका mental strong नहीं अगर आप mental strong है न तो आप कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं चलो बेटा तो यहां से जस बास सुनी है ठीक है चलो यहां से सुनो marks की बेटा बात करें तो अपना target कर लो अगर आप 85 प्ल लिएगा हाँ आभी सिपिंग कॉर्परेशन में जो पैकेज रहता है वह इनीशल सेलरी जब आप सिपिंग कॉर्परेशन में जाते हैं तो शुरू के ये लड़ साल आपकी ट्रेनिंग चलती है उस ट्रेनिंग में कुछ पैसा आपको खुद देना पड़ता है कुछ कमपणी देती है उसके बाद जो package मिलता है वो initial salary enhanced salary 97,000 आती है initial salary जो होती है और package का उसमें कोई limitation ही नहीं है अगर आप shipping में कभी 5 साल या 10 साल काम कर गए तो आपका जो salary रहता है वो 3 लाग 4 लाग के असपास जाता है तो बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है अगर इसमें जाते हैं shipping field में हाँ लेकिन shipping field में depend करता है जैसे आपने मेरा तो PSU था आप जैसे किपसी private में जा रहे हैं वहाँ से training कर ली उसके बाद फिर नोकरी नहीं मिलती तो दिक्कत होती है चीक है तो इट डिपेंड्स कि आपके आमलब का क्या चूज करना चाह रहा है तो इनिशल सली तो वही रहती एक लाग तब का college going बच्चे हैं वो यह ध्यान रख लें कि math और empty को तो आपको साथ लेके चलना चीक है math और empty को आपको साथ लेके चलना इनका साथ तो कभी नहीं छोड़ना बिल्कुल नहीं छोड़ना चाहे जो भी हो जाए चीक है और अगर यहां से बात करें तो technical subjects को देख ले तेकनिकल subjects में यहां से आप चाहे तो दो technical एक math लेके चल सकते हैं चीक है और empty लेके चल सकते हैं या one technical और math और empty लेके चल सकते हैं चीक है इनकेस अगर आप college going हैं तो college going में आप essay लेना एक technical ले लिजेगा एक math ले लिजेगा और aptitude ले लिजेगा अगर आप pass out हैं तो आप दो technical और math और aptitude के साथ जे सकते हैं ठीक है अपना यह ध्यान रखना है कि हमें इसके साथ जाना रहेगा और बिलकुल हमें उस level की त्यारी करनी पड़ी कि daily का plan करो अगर आप self study student हो अगर आप self study student हो तो minimum plan करो पढ़ देगा 7 to 8 hours का minimum plan करो कि मुझे 7-8 घंटे पढ़ना है सर 7-8 घंटे से कम में काम चलेगा नहीं मेरा है ना इस से कम में काम चलेगा नहीं और अगर आप afford कर सकते हो तो plus वाले पर चले जाना है ना because हमें life एक बार मिलती है और तयारी भी हमारी एक ही बार होती हलाकि मतलब होना ना होना लेकिन एक अलग चीज है base बनाना अलग चीज है तो अगर आप कर सकते हो जैसे जो आपको लग रहा है अब self कर सकते हो तो self available है पूरा 65-70 marks available है 30 marks का content आपको खुद करना पड़ेगा ठीक है प्लस अपने आपको self motivation देना पड़ेगा कि yes मैं करूंगा और उसके लिए self motivation के लिए जरूरी है daily day तुमको लग रहा है न कहीं पे कि नहीं नहीं सर मैं demotivate हो रहा हूँ तो yes बात कर लो मेरा reply आपके पास आएगा हो सकता कि दो दिन बात आए लेकिन reply आएगा गैरेंटीड आएगा कभी ऐसा होता ना बहुत सारे message आते हैं तो कभी reply ना करका हूँ लेकिन आएगा जरूर यह ध्यान रखना कि reply आएगा जरूर math और apti के लिए मैं बता दे रहा हूँ देखो aptitude के लिए तो 2 sir के बारे मैं बता देता हूँ एक sir आपको पढ़ाते हैं अविनास sir aptitude के लिए तो मैं आपको बता देता हूँ एक sir पढ़ाते हैं अविनास sir और एक पढ़ाते हैं Saurabh sir सौरप ठाकूर सर, मेरे ख्याल से सब जानते हैं, बहुत well-known personality है, तो आप यहां से अगर बात करोगे तो यहां तो अभिनास सर और सौरप ठाकूर सर, इन दो लोगों से aptitude पढ़ लो, इससे ज़ादा की जरुद तुम्हें पढ़ेगी नहीं, ठीक है, यहां से, दो लोगों क किसी की जरुद नहीं पढ़ेगी, aptitude तुम्हारा जो 9 marks से पूरप सर, आपको English भी पूरी कवर कराते हैं, अभिनास सर साथ English कराते हैं नहीं कराते हैं, मुझे आइडिया ने, बट पूरा का पूरा यह 15 marks का aptitude, दोनों से देख लेना, अभिनास सर से अगर आप पढ़ोगे तो आपको किसी भी question का formula लगाने के जरुद नहीं पढ़ेगी, किसी भी question का formula लगाने के जरुद नहीं पढ़ेगी, आपको directly अगर आप देखेंगे, तो simple बस लगाईए, और just question लगाईए, trick लगाईए हो जाएगा, सोरप सर से depth of knowledge जाना है, तो देख लो, दोनों सर हैं, आ थोड़ा सा ध्यान रखेगा, कि हाँ, 60 to 65 marks का content मिल जाता है, 35 नमर का content आपको खूद करना है, ठीक है, अगर आपको लग रहा है, कि हाँ, sir मैं खूद कर सकता हूँ, तो कर लीजिए, in case आपको लग रहा है, किसे नहीं कर सकता हूँ, मैं afford कर सकता हूँ, तो plus पे चले जाना कोई ऐसा, वो मत सोच रहा है, किसा पैसे की बात कर रहा है, तुम्हारी मर्जी हो, तुम जाना मत जाना, plus पर चले जाना, और अभी जाना हो, तो अभी चले जाना, तीन महीने का extra में लेगा, अगर public sector का भी भर देना हो, इन case अगर आपको लग रहा है, नहीं तो कोई बात हैं, जो लोग तयारी करना शुरू कर दिये थे, है ना, पहला target एक सास में, पहला target एक सास में क्या होना चाहिए, कि हम सर, अगस तक अपना सलेबस खतम करेंगे, पहला target यही कर लो, कि हम अगस तक अपना पूरा सलेबस खतम करेंगे, और फिर उनके कम से कम 8-10 रिवीजन म है, 6 मन्त में आपका पूरा सलेबस फिनिश हो जाता है, ठीक है, 6 मन्त में आपका सलेबस फिनिश, फिर आपके 8-10 रिवीजन, minimum 8-10 रिवीजन, ठीक है, 8-10 रिवीजन, और रिवीजन का मतलब यह नहीं कि जवर जस्ती करना है, है ना, short notes अगर आपको यहां से बनाना है, तब तक सलेबस कंप्लीट कर देना चाहिए, तब तक, कब तक, कब तक सलेबस कंप्लीट कर देना चाहिए, अगर आपने जनवरी वाले जो बच्चे होंगे, उनका सलेबस फिनिश में खतम हो जाएगा, obviously, बाकि जो 35% कोश्चन के थो मिलेगा, या फिर books, हाँ, books पढ़ना अगर आपको देखो, सुनो, दो चीजे हैं, अगर आप यूट्यूब से पढ़ रहे हो, तो आपको सेल्फ मेहनत करनी पड़ेगी, यूट्यूब से पढ़ रहे हो, तो बिल्कुल fact है, मैं आपको गुम्रा तो नहीं करना चाहूँगा, कि नहीं नहीं बेटा, एकदम से त सब कुछ अवेलेबल, हाँ, कहीं न कहीं से आप धूडोगे, तो आपको 60-70% मिल जाता, बट बाकी की चीजे रहे जाती हैं, है ना, और कहीं न कहीं से 60-70% है, उससे 60-65-70 नमबर तक आते हैं, बाकी के marks फिर वो यही रह जाते हैं, फिर बच्चा अगले साल फिर तयारी क जो लोग एक बार कोचिंग कर चुके हैं, उनको जरुद नहीं है बार-बार पैसा लगाने की, अब घर बैठिये और मुझसे पूछिए कि क्या करना है, मैं बताओं गा, चीक है, आचा, मैतमाटिक्स के लिए बहुत सारे टीचर पढ़ाते हैं, विसाल सोनी सर पढ़ाते ह एक और क्या नाम है, महिसर राव सर पढ़ाते हैं, उनसे पढ़ सकते हैं, हला कि वो प्लस पर पढ़ाते हैं, ठीक है, और एक स्रेनिक जेन सर पढ़ाते हैं, वो भी लेकिन प्लस पर पढ़ाते हैं, ठीक है, आप उनसे पढ़ सकते हैं, मैत के लिए बहुत हैं, पल्लव ग तो math और Ft के लिए अगर आप चाहो तो book भी ले सकते हो math के लिए NP Bali अगर चाहो तो NP Bali ले ठीक है NP Bali की book मेरे ख्याल से आपके पास रहती भी है NP Bali पढ़ लो इतना enough है बहुत ज़्यादा करने की ज़र नहीं Technical subject में आप सोम से start कर सकते हो TD से start कर सकते हो FM से start कर सकते हो Mechanics से start कर सकते हो इन 4 में से कोई से भी subject ले सकते हैं सारे basic जो coaching कर चुके हैं वो लोग cable guidance ले और पढ़ें बहुत ज़्यादा ज़रुरत नहीं है हाना एक बढ़ आप शारा idea है कि किया पढ़ना है कैसे पढ़ना है सारा idea है तो आपको ड़िल्व करना अップ को फिनिशिंग मीरिस कर कर देना है मैं आć आपको बता हुवाँ जब्लकुल चलो इधर से देखो अगर हम यहां से बात करें इनके बात के जो भी रिलेटेट सब्जेक्ट उनसे बात करें थर्ड टेक्निक से चलते जाएं फिर टेस्रीज आपको जुलाई में स्टार्ट करने हैं रिवीजन कम से कम आपको दस से बारा ही ना दस से बारा नहीं तो 8 से 10 लेलो कम से कम इतने रिवीजन के चाहा रही है जब' का आपको उगस hen KP. यम्बर चला जाएका जब टाइम कम बजता है तब हैंड बूक क्या है शौट नोट से शौट नोट हमेशा अपने अच्छे होते हैं और अगर आप वाकई में महनत करने वाले हो ना चलो एक handbook खरी लेते हैं है ना handbook में सब कुछ मिला है अरे handbook का जब आप public sector का paper देने जा रहे हो आप gate की तयारी कर चुके हो gate में बहुत अच्छी rank नहीं आई है अब public sector का paper है तो एक दिन पहले handbook उठाके देख ली that is okay handbook अच्छी है लेकिन जो करना है जो जरूरी है वो क्या कि पहले अपने short notes खुद बनाई है पहले अपने short notes जो है वो खुद बनाई है और वो जो short notes होगे ना उससे अच्छी handbook कोई नहीं होगे कोई सी भी नहीं होगे उसको spiral करा लो best है ठीक है हाँ 8 से 10 revision में कितना time लगेगा ये कोई बात होती है ये कोई बात होती है पहला revision अगर आप एक subject का करोगे पहला revision करोगे तो एक subject में कम से कम 10 घंटा लगेगा दूसरा revision जब उसी subject का करोगे तो वो time हो जाएगा 5 घंटा तीसरा revision जब करोगे तो वही time आपका हो जाएगा 2 घंटा और चौते revision पर वो time hardly आदे घंटे 40 मिट में हो जाएगा 5 पर revision जब करोगे तो तुम ऐसे बोलो कि sir रट गया है सब कुछी सब रट गया है ऐसे होता है revision ठीक है हाँ दोनों जगए कबर हो जगए हाँ sir ऐसा भी कर सकते हैं जैसे college में जो subject चल रहा है जो college में subject चल रहा है वो subject deeply तयार करने है जो second year वाले बच्चे हैं उनको कुछ extra load नहीं लेना है जो college में चल लेना है उनको तो अच्छा करना ही करना है हमें तो पूरे करना है तो हम चायज जैसे करें चीक है और बता है sir mtech ख बहुल गया हूं कैसे prepare करो एक बार फिर से कुनाल पाटल लाप फिर से नाइस है अर्भिंद बर्मा हैंडबुक अच्छी है यस यस देखो सब कुछ अच्छा content तो जहां से मिला ना उठा लो ना चुपचा content तो जहां से मिला उठा लो और किसका कुछ पाटल आप बेठना पड़ेगा आपको बहुत अच्छे से तयारी करने कशी क पड़ेगी बहुत बहुत डेटेईल में करना पड़ेगा चीजों को बहुत डेटेईल में कड़ेगा एक मिलना नीजेगा रिवीजन केkill mash दुबारा दूसरी टीचर से नहीं कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं कभी नहीं रिवीजन हमेशा अपने नोट से करिए बार बार इधर उधर किसी एक कहावत बताता हूं कि अगर आप यहां से किसी पेड़ की डालियों पर पानी डालोगे ना तो पेड़ बड़ा नहीं होग पेड़ की जड़ पे पानी डाला जाता है, तो इसलिए एक सब्जेक को चार टीचर से पढ़ने की जरुद नहीं है, आप एक बेस्ट टीचर चूस करो और उसी से पूरा पढ़ लो, अक्सर हम लोग गलती यह करते हैं कि हम चार टीचर से पढ़ते हैं, और उस यकर में हमारा टायम बहुत लॉस होता, हमारे पास इतना टायम नहीं है, हमारे पास टायम कितना है, हम सब्जेक्ट एक बाढ़ पड़ा ले, रिवीजन कर ले, उसके गेट के कोशियन लगा लें, ESE conventional लगा लें, और अच्छा हो रहा है तो administrative services question लगा लें, बस ख़ता, books पढ़ने का भी time नहीं है, books पढ़ने का भी time नहीं है, कितना time होता है अपने पास, 4 साल का slavus है, 4 साल का slavus है, आपको यहीं से just, अगर एक साल में करना तो सोचो कितना already काम है आपकी पास सकुनाल पाटिल, अगर आपको कहीं पर कुछ भी doubt होता, आप मुझे message कर देना, मैं आपको बताऊंगा कुछ भी, what will be the strategy for the dropper, yes, dropper के लिए बेटा, मैं एक दिन separately strategy लाने वाला हूँ, जितने भी dropper बच्चे हैं, उनके लिए मैं एक दिन separately लाऊंगा, मैं just उस पर work कर रहा है, ध्यान रखिएगा, जितने भी लोग पढ़ रहे हैं, जितने भी लोग पढ़ रहे हैं, वो time को slots में बाटे, आप slots में कैसे बाटोगे, आपने यहां से बोला कि sir, यह slot 1 है, जिसमें आपको math अप्टी लगाने लगाना है, ठीक है, चाए वो एक घंटे का slot हो, चाए व और यह बैटर है कि आप खुद करोगे, हाना, theory बाला पाट करना है, फिर हमें sir उसके numerical करना है, यहां से हमें just, चार घंटे में हमने देखा कि हमें 10 question, यहां पर हो जारे 5 question, यहां जारे 4 question, लेकिन 4 से 5 slot में करो, अगर आपके पास एक साथ time है, तो obviously आप एक साथ करो, लेक साथ 10 घंटा पढ़ने की गलती मत कर देना है, एक साथ 10 घंटा पढ़ने की बलती है, हाँ, CT नहीं बची है, कुछ भी, अब तो private job मिल जाए, तो वो भी, yes, मुकुल गौर, मैं यही बात तो कर रहा था, बिटा, मुके सर का स्टार्ट हो रहा है, सोम, yes, आप मुके सर से सोम बढ़ सकते हो, सोम के लिए, मुकुल गौर का भी यही कहना है, और बस मतलब यह जो चीज है न, इसमें बच्चे काफी परेशान होते हैं, सर विकैंसी नहीं है, बता यह क्या करे, विकैंसी नहीं है सर बता यह क्या करे, तो यह एक बड़ा इशू है, और इसके लिए मैं जौब पानी है ठीक है और इसके लबाद इसका कोई रास्ता नहीं है तो आप ये मत सोच लेना कि नहीं सर हमारे लिए अलग से वेकेंसी निकाली जाएंगे तब बुला जाएगे कि सहाब अब आप आपके लिए वेकेंसी निकल गए अब आप फॉर्म भरो है ना फिर आप से सोचा था और आप ही को करना है ठीक है हाँ बाकी जो सब्जेक्स हैं वो भी होंगे क्या लाइब लेक्चर यस प्लान तो यही है बाकी जो होंगे लाइब लेक्चर सारे के सारे चलो गेट के बारे में मेरे ख्यास से जितने भी बच्चे हैं सबको आइडिया रहता है तो मै किसी को नहीं बताऊंगा gate का score बस 3 years के लिए valid होता है ना gate का score जब वो 3 years के लिए valid होता है slave us सबको idea है तो मैं इसमें आपको किसी को कुछ भी नहीं बताऊंगा सबको पता है कि sir gate के बारे में क्या होता है कैसे होता है गेट के ये आपके अभी भी, अभी भी जो लोग बोलने भी खैसी नहीं, अगर आप मतलब top 500 rank में रहेंगे तो आपके पास ये सारे options रहेंगे, private job मैंने आपको दे दिया, higher studies मैंने आपको दे दिया, higher studies में आप यहाँ से gate के थूँ, mtech कर सकते हैं, mtech कर सकते हैं, ms कर सकते ह और mba कर सकते हैं, ठीक है, mba कर सकते हैं, यहाँ से management वाले courses कर सकते हैं, यह तीनों हैं, mtech नम बले तो आप ms कर लो, ms जो है, वो थोड़ा सा time taken रहता है, research field वाला रहता है, तो आप इसमें जा सकते हो, abroad studies में आपकी universities हैं, 4-5 universities हैं, उन्हीं universities में आप जा सकते हो, gate के थू सब कुछ है, लेकिन कम-कम, कम-कम है, आप अगर अपनी आखें, पहले भी कौन से लोग थे, जिनकी 500 के अंदर rank नहीं हो थी, उनके नोकरी लग जाए करती हैं, पहले भी यही condition थी, अब भी वही condition है, लेकिन बात दिया कि आप 500 के अंदर लाना नहीं चाहते हैं, तब आपकी तो डरेक्ट बात होती है, फिर ऐसा क्यों परिशान हो रहे हैं, प्लेलिस यूट्यूब पर रहेगा, थर्मों के बात, हाँ, येस, वो रहेगा आप उसको देख लेना, ठीक है, वो रहेगा उसको आप देख लेना, तो गेट के दो आप्शन्स बहुत हैं, ऐसा नह लिए हैं, और आप ही को करने, आपके पास गेट भी है, और गेट अगर आप अच्छे से कर गए, हाला कि ये रहता है कि एक बार एक्जाम रहता है साल में, तो सर हम, इट में भी कि उस टाइम पे बीमार हो गया, इट में भी हम उस टाइम पे फ्रस्टेटेट हो गया, ठीक नेक्स्ट येर इस साल की अगर हम बात करें तो इस साल हमारे साथ वाले हैं पिछले अगले साल हमारे जूनियर भी आ जाएंगे और अगले साल हमारे जूनियर की जूनियर भी आ जाएंगे तो कॉम्पेटिशन किसने बढ़ा है हमी लोग ने तो बढ़ा है किसने अलग थोड बाईचान साब का पैकेज यह 16 लाग हुआ है ना तो आपके पैरेंट्स की वो खुशी कि येस मेरा जो बच्चा है वो मतलब इतना पैकेज पा रहा है मेरे साथ के एक टीचरी है तो वो कहानी थी एक बार की हाँ कहानी थी पता नहीं क्या उनका लड़का घर गया था तो उन आति वेशन देगे और पैकेज आपका बहुत अच्छा और यह आपके घर्वालों को सबसे जादा खुशी एही देगा कि बहुत अच्छा रेंग आगए तो इससे जादा तुमारे फैमिली यह कुछ हो हीं WRITT Ge कभी नहीं सकते कभी नहीं हो सकते मेरे लड़के की कि कुछ कर नहीं पाऊगे, 25,000 रुपए से आप स्टार्ट करोगे, और अगर आप रिसर्च में जाते हो, तो रिसर्च में आपका यहां से 25 से 28, 36, 38, 40, यह रिसर्च फिल्ड है, तो इसमें भी आपका ठीक है, मतलब ऐसा नहीं, यहां से motivational story सुना देजे, यह देखे, motivational story, यह जानता हो, इस टाइम नहीं बिटा, मुझे अपनी life में बस एक चीज समझ में आई, कि अगर आपके पास पैसे हैं, तो लोग आपको पूछेंगे, मतलब अभी तक मैं बहुत ज़्यादा ऐसा तो नहीं, कि बहुत बड़ा experience है मेरे पास, लेकर मुझे एक चीज समझ में आ आपको पता है नहीं, इनकी कहानी आपको पता है क्या, इनकी कहानी यही है कि ये एक बहुत बहुत गरीब family से थे, बहुत ज़्यादा गरीब family से थे, जब बहुत ज़्यादा गरीब family से थे, तो इनका एक सपना था, मतलब कि कुछ करना है, कुछ करना है, तो पहली बार इ इनको एक shard दिखा के पूछा, कि ये shard कितने की होगी, इनोंने बोला कि जादा-जादा एक डॉलर की होगी, इनके फादर ने वो shard इनको दी और बोल दी, कि जाओ इस shard को दो डॉलर में बेच के आओ, वो बंदा गया, उसने shard को धुला, धुलने के बाद, जैसे तैसे प मार्केट में किसी नहीं पूछा और दस्यों तक परेशान रहे थे जब दस्यों दिन तक परेशान रहे थे तो उनको इस चीज का समझ में आया कि कैसे करें कैसे करें तो वहां पर कोई celebrity आये थे, नाम तुम्हें नहीं आद है मुझे, celebrity की उन्होंने उस shirt पे just क्या उतने autograph ले लिया था, जब autograph ले लिया था तब उनको लगा कि yes, इसका मतलब यह है कि अगर आप life में कुछ करना चाहते हैं तो आपको perfection लाना पड़ेगा, और perfection के लिए वो अपने football के मैदान पे स साथ compete कर रहा हूं, तो मुझे उनसे जादा मेहनत करनी पड़ेगी, अगर मैं जादा मेहनत करूंगा, तो मैं उनसे आगे जाओंगा, अगर जादा मेहनत नहीं करूंगा, तो मैं उनसे आगे नहीं जाओंगा, आप लोग जितने लोग यह आपे तैयारी कर रहे हैं, आप कि मान के चलो कि अकर जंगल बंदा वो बोल रहा है कि मैं आठ घंटे पड़ता हूं और आपको उससे आगे निकलना है ना तो आपको उससे जाधा महनत करनी पड़ेगी और यह करना पड़ेगा यह करना पड़ेगा तो यह माइकल जौडन थे इनकी जो मेन मोटिवेशन था इनसे करें सेक्ह Tokyo बस इतना है कि हम सब के साथ तैयरी करने तो सबजो कररहें ना उनसे एक्स्ट्रा मुझे एफकर देना पड़ेगा तभी तो अम सबसे आगे निकलेंगे यह काम तो सब कर रहे हैं सार यह काम तो सब कर रहे है अभ यह मैं यह यह ऑन पर पचास-सट तयार है देने को कोई नहीं जैकी जोरसिया ने कट कर दिया ठीक है चलो कोई बात ने मैं अभी अभी जैस्ट हाँ सुना होगा तो अपने अगर सुना है तो अच्छी बात है तो अपको अगर स्पेशल बनना है न तो एक्स्टा मेनद करो यह आप माइकल जोर्डल से सीख सकत तो जहां पर नजफगळ से जाप फीर्ड पही पर पैदल पैदल जाते थे पैदल जानके पैदल जाके पाँ किलुमिटर चांसे नेू को कि इनको कोही इनको कोई आसा नहीं आप सपना है तो यह न के लिए आपको तफल बगएरा निकालना पड़ेगा और भी बहुत सारे हैं लेकिन उसके लिए आपको वो जो magic number है ना वो magic number कितना है under under 100 under 500 under 200 वो magic number cross करना पड़ेगा अगर आप उसको cross कर गए तो yes आपका काम जो है वो हो जाएगा यह books बगएरा हैं मैं एक बार और बता चुका हूँ यह सारी की सारी books सब लोगों को यह books मैं सब को बता चुका हूँ ठीक है सी पर्मा की book आप mechanics के लिए हिवलर लगा सकते हैं मरियम एन कैरिज की book लगा सकते हैं आपकी books हैं अगर फॉलो करना चाहते हैं अदर्वाइस मैं बताओ न सबसे बढ़िया बात सबसे बढ़िया पता क्या है आप books न लगाके simple एक चीज ध्यान रखिए अगर आपको वाकई में simple selection लेने तो आप बस इतना याद रखिए कि सर मैं पहले तो पढ़ू हूँ है ना समझ लिजिए 425R की तो आपकी study होगी अभी slivers कतम करने के लिए अगर आपको august में slivers कतम करना 425R की तो आपकी study होगी इसके बाद का plan रखिए कि आपको gate का PYQ पूरा लगा लेना है gate का PYQ और इसके साथ जो 425R उसमें भी teacher question लगवाएगा teacher question लगवाएगा ESE का पूरा PYQ लगा लीजे ESE का पूरा और यह मैं बता हूँ यह कोई नहीं कर पाता है यह कोई नहीं कर पाता है सब बगवाज करते हैं कि मैं कर लूँगा कोई नहीं कर पाता है ESE का PYQ और ESE का conventional भी लगा लीजे ESE का conventional भी लगा लीजे administrative services का objective और conventional लगा लीजे objective और conventional लगाने जी इतना काफी है इतना नहीं लगा पाऊगे इतना नहीं लगा पाऊगे अभी मैं बता रहा हूं जब इतना लगा लेना ना तब सोचना आगे तब सोचना आगे कि हमें कुछ और करना है है ना अधर्वाइज देखो अगर सिंपल सी बात है कि अगर हमें किवल इसलिए पढ़ना है कि सर मेरे 34 नंबर आजा तो 34 नंबर आजा तो फिर 34 नंबर के लिए पढ़ो मैं बता दूँगा 34 नंबर के लिए मैं टॉपिक बता देता हूं बस बोई बोई टॉपिक पढ़ने हैं 34 नंबर आ देएंगे बर 34 नंबर में तुमारी जिंदगी नहीं चलने वाले 34 नंबर में तुमारी ओस दिन जब उनको लगेगा हम मेरा बच्चा कुछ कर रहा है वह self-dependent हो गया है यस पापा बताओ तुमको क्या चीह, मैं करता हूँ, है ना, वो होगा सबसे ज्यादा खुश है, चल, आपको पता है हम नहीं लगा पाएंगे, तो फिर क्यों, तो फिर मत, देखो, देखो, सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, जो ये लगा जाता है, वो अंडर हंडेड, अंड सिर्यस बात कर रहा हूँ, तो आपको सिर्यस लेनी चाहिए, और मैं ऐसा बोल रहा हूँ, और अगर आपको यही करना है, तो फिर कोई मतलब नहीं है, और ऐसे बच्चों को रिप्लाई करना ही नहीं है, ये सथी सुतर वही बच्चा है, जो मुझे एक बार मैसेज किया था कि सर मुझे ये बताईए कि जो फम पढ़ा रहा है, वो क्रैस कोर्स पढ़ा रहा है या फूल कोर्स पढ़ा रहा है, मैंने रिप्लाई नहीं किया था, मुझे गुसा आत दी है ऐसे बच्चों पर जो अपनी लाइफ के लिए सीर्यस नहीं होते हैं, और कुछ भी मतलब कु Ten आपको नहीं करना है तो कोई बात नहीं करो next year फिर मेरे पास आओगे मैरे पास नहीं तो मेरे जैसे किसी पड़ेगा आपको लगता है मुझे कोचिंग करनी पड़ेगी कोचिंग करिये आपको लगता है मैसेल्फ कर । आपको लगता है कि मैं अपने आपको में बंद करूंगा तो yes room में बद कर लीजे लेकिन selection होना चाहिए लेकिन आपका selection होना चाहिए क्योंकि अगर आपका selection नहीं हुआ तो आपके पीछे आपकी पूरी family जो है वो आप पे dependent है और अगर आपको family को अच्छी life देनी है तो ठीक है नहीं तो जो पुरानी बारी life है वो अल्रे मैंने यहां से aptitude के लिए वैसे तो मैंने लिखा है यहां पे एक crazy की book आती है BS gravel की book आती है NP Bali की book आती है आपको जो करना है वो ले रिचे आरे सग्रवाल की book मैंने आपको ऐसे ही लिख दी है बस आरे सग्रवाल की book आपको लगाने की भी ज़गत नहीं है आप जो teacher बता दी आप मुझे यह बता दीजिए मैं आपके साथ हमेशा हूँ ठीक है आपको कहीं पर भी अगर ऐसा लग रहा है कि मुझे सर की जरुरत है और ऐसा जरूरी नहीं है मैं आपको सजेस्ट हमेशा करता हूँ कि आप बेटा मतलब सीरियसली पढ़ाई करो और एक्चल में क्यों बोलता हूँ ना क्यों बोलता हूँ प्लस पर आजाओ इसलिए बोलता हूँ कि वहां पर बच्चे सीरियस रहते हैं और अगर आप वहां पर जस नहीं आ सकते हो तब पर आप सिरियसली स्टाड़ी करो और अगर आप आ सकते हो तो अस्से तो बेस कुछ भी नहीं है तो फिर वहां पर रहो तो वहां पर आप पूछो वहां पर नहीं जा सकती हो तब भी आप मुझसे पूछो मैं हमेसा आपकी मदद करूगा ठीक है है ना चलो मैंने एक बार आपने कप के पास आउट है यह परणे कि प्धी यह स्पेशल मतलब आपकी पूरी स्टेडी पूरी सस्ट्रमाटिक होनी चाहिए स्पेशल का मतलब यह नहीं के बहुत तेज होनी की जरुरत नहीं यह मेरा टैंध क्लास में 57 परसेंट था 12 क्लास में 65 फाइब परसेंट 65 सम्तिंग कुछ था है ना सॉरी हाँ और नहीं ट्वल्ट में 62 था और इसमें बीटेक में 65 सम्तिंग था इसमें बहुत तेज होना चाहिए आग होनी चाहिए बस आग होनी चाहिए आप कर जाओंगे 2019 के पास आउट है अक्षे कुमार किसका टेसरीज बेस रहेगा टेसरीज मेरे खाल से आप यह जो सेलेक्शन रहेगा वो आप पे रहेगा आपको खुद चूज करना रहेगा आपको पता है तो दो से तीन अच्छी टेसरीज ले लीजी और मैं यहां पर खड़ा हूं और बाक सब्सक्राइब करता है तो इस एक को आप सीरेसली यहां से बना लीजी कि आपको एटास को कैसे डिवाइड कर दो दो गंटे के चार सलोट निकाल दीजे ठीक है दो डो घंटे के आप 4 slot निकाल दीजे इन 4 slot को divide करिये इन 4 slot को चाहे जब बाट लीजे इन ही पर आपको काम करना है ठीक है इन पर आपको काम करना और सोम बेटा सोम मुकेश सर का अभी साम को चलना शुरू है सोम कर लो मुकेश सर पढ़ा तो रहे हैं और मुझसे बहुत अच्छा पढ़ाएंगे मुझे सोम नहीं आता बाकी कुछ भी पूछ लो सोम मसीन डिजाइन दो सब्जेक्ट मुझे नहीं समझ में मैं अपनी लाइक में कभी मलब उनको बहुत अच्छे से फील ही नहीं पाएं पता नहीं क्यों मत अच्छा लगता है किसी का कोई message बाकी, किसी का कोई message हो थो बिटा बस पूछ लो और session को हम लोग करते हैं हाना, बाकी जहां पर भी आपको जिस जगे पे मेरी need हो आप मुझे बताना, और हमेसा motivate रही है हमेसा motivate रही है उस दिल के लिए, जिस दिन हमारे घर में वो लेटर आएगा, कि हाँ you are selected, and you are selected as an officer in Indian Oil, NTPC, HPCL, BPCL, है न, वो लेटर आएगा, या आपका result आएगा, your rank is third, your rank is four, है न, उस दिन के लिए motivate रही है, वो दिन आपका happiest moment होगा, वो दिन और बताए, चीक है विटा, और कुछ अगर आपको पूछना हो, किसी को तो मुझे पूछ लो, और इसके बाद हम लोग session को end करते हैं, चीक है, आज तो मैंने ऐसा कुछ पढ़ाया है भी नहीं, पता नहीं कौन चार लोगा है, जिनको मेरी सगली पसंद नहीं, तो आपको फाइट करनी पड़ेगी, अगर आपको लगता हैं, तो आपका सेलेक्शन डेफिनीटली होगा, ठीक है? 8 hours को divide करوا तो दिया, 2, 2, 2, 2, 4 पार्ट में divide कर लो. timing, आप decide कर लो, कि वो 4 पार्ट आपके कहाँ कहाँ पे ओंगे. 4 पार्ट आपके कहाँ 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 पे divide होंगे. चीक. So, yes. आप fight के लिए ready रहिए. Fight के लिए ready रहिए. Yes. And we will do. और मिलके करेंगे ठर्मों का जो है पार्ट मलिक बावु कल 9 बजे क्लास रहेगी और मैं एक और चीज़ बता दें है ना कुछ एक और चीज़ बता दो ठर्मों की कल 9 बजे क्लास रहेगी उसके बाद नेक्स मैंने जैसे बताया था तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं फॉन पर रिप्लाई कर दूँगा, बाकी YouTube पर अविलिवल नहीं रोंगो, बीच में, ठीक है, तो I hope कि मतलब उस टाइम पर आप अच्छे से पढ़ेंगे, revise करेंगे, और 28 से फिर से अपना उसी form में फिर से वापस करेंगे, सारी चीज तो ओके, सब लोग happy रहो, must रहो, और उसके बाद हम लोग मिलते हैं, कब next, आज शाम को FM की क्लास में, ओके बचे, अभी थर्मो और FM चलना है, तो साथ में math hefty, हाँ, अगर थर्मो और FM चलना है, तो साथ में math hefty ले सकते हो, daily का daily, एक देल घंटा, एक देल घंटा, दो घं हाँ, ठीक है, practice book मिल जाएगी, क्यों परिशाना है, चलो, चलो, ओके, thank you, love you all, आप मुझे unacademy के app पर message कर दीजे, हर जैन, आप मुझे unacademy के app पर message कर दीजे, मैं वहाँ रिप्लाई कर दूँगा आपको,